Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो जैसा कि स्क्रीन में दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है, आज हम पढ़ने वाले हैं हाइगन्स का प्रिंसिपल। इसको कहीं पर ह्यूजेंस प्रिंसिपल भी बोला जाता है और इसे कहीं पर हाइगन्स वेव थ्योरी भी कहा जाता है। हिंदी में इसे हाइगन का तरंग सिद्धांत कहते हैं और इसे हाइगन का सिद्धांत भी बोला जाता है, तरंग सिद्धांत कह लो या सिद्धांत कह लो। परंतु आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, हाइगन का सिद्धांत तो मैंने इसके पहले के लेक्चर्स में आपको पढ़ा दिया है, परंतु आज जिस इवेंट के बारे में हम डिस्कस करना चाहते हैं वो वो इवेंट है परावर्तन। तो आपको पता होगा ना कि सिक्सटीन्थ सेंचुरी में क्रिश्चियन हाइगन ने थ्योरी दी थी न्यूटन साहब के पहले, जबकि न्यूटन साहब सपोर्ट करते थे कॉर्पस्कुलर थ्योरी का, यानी कि कण थ्योरी का, कण प्रवृत्ति का। परंतु उस समय के तत्कालीन फिजिस्ट क्रिश्चियन हाइगन ने कहा कि जो लाइट रे है, जो रेडिएशन आ रहा है, वो लाइट रे पार्टिकल ना हो करके वो वेव है। तो क्रिश्चियन हाइगन ने क्या कहा था कि जो लाइट रे है, जो लाइट की एनर्जी आ रही है, एक्चुअली वो वेव की फॉर्म में आ रही है। ओके, और उनने कि लाइट की वेव के लिए एक मीडियम मान लिया था, उसको उन्होंने नाम दिया था ईथर। ओके, ईथर कह दिया था कि ईथर एक मीडियम है, उसमें लाइट वेव जो होती है यूनिफॉर्मली ट्रेवल करती है। हम यहाँ पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे किसके बारे में, उनके प्रिंसिपल्स क्या थे। हम मोस्टली यहाँ पर देखने के लिए जो आए हैं, हम इवेंट देखने आए हैं, मतलब हम यहाँ पर परावर्तन के बारे में बात करने आए हैं कि परावर्तन को उन्होंने कैसे प्रूफ किया था। क्योंकि ऑब्वियसली सी बात है कि भाई आप अगर डिस्कस कर रहे हो कि लाइट को अगर आप कहीं पर एक्सप्लेन कर रहे हो तो लाइट की फिनोमिनन्स को, लाइट की क्रियाओं को आपको डिस्कस तो करना पड़ेगा। और लाइट की जो क्रिया है वो कौन है? परावर्तन, मतलब कि reflection. तो आपको reflection को एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो हम देखेंगे कि on the basis of Huygens wave theory, okay, Huygens की वेव थ्योरी के अनुसार हाइगन्स ने अपने वेव थ्योरी के अनुसार किस तरीके से लाइट के reflection को एक्सप्लेन किया, लाइट के परावर्तन को किस तरीके से समझाया। तो हम यहाँ पर देखने वाले हैं explanation of the reflection using Huygens wave theory, मतलब कि हाइगन के तरंग सिद्धांत के आधार पर परावर्तन का स्पष्टीकरण। टॉपिक थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसलिए आराम से करने की कोशिश करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। मैं भी बहुत आराम से चलूँगा, आप भी बहुत आराम से चलिए। आइए देखिए, कुछ बातों को मैं आपको बता देना चाहूँगा। सबसे पहले ये समझिए कि हमारे पास जो लाइट रे आती है, लाइट रे हमारे पास जो सन की से आती है, क्योंकि सन हमसे बहुत ज़्यादा दूर है, इसलिए सन से चलने वाली जो वेव्स होती हैं, सन से जो वेव फ्रंट बनता है कुछ इस तरीके से बनता है। बट और आपको पता है कि जो वे जो रेज होती हैं वो वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर हुआ करती हैं। परंतु अगर आप बहुत दूर चले जाते हैं सन से, तो सन से इन्फानाइट डिस्टेंस पर मान लीजिए अर्थ पर जो आपको किसी हिस्से पर वेव फ्रंट दिखाई देगा, जो तरंगाग्र आपको दिखाई देगा, वेव फ्रंट को हिंदी में तरंगाग्र कहते हैं, तो तरंगाग्र जो आपको दिखाई देगा वो किस तरीके का तरंगाग्र दिखाई देगा? वो आपको दिखाई देगा समांतर या समतल तरंगाग्र। ये मैंने पढ़ा रखा आपको, समतल तरंगाग्र, या इसको इंग्लिश में प्लेन वेव फ्रंट बोलते हैं। कुछ इस तरीके से मैंने आपको पढ़ाया था कि प्लेन वेव फ्रंट जो होता है कुछ इस तरीके से हुआ करता है, और प्लेन वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर चलती हैं कौन? रेज, जिन्हें आप किरण कहते हैं। तो आइए हम काम की बात करते हैं जो हमारे फेवर में है। ये मेरे पास रेज आ रही हैं, तो बच्चों आपको जानना चाहिए जो प्लेन वेव फ्रंट होता है वो इनके परपेंडिकुलर हुआ करता है, क्योंकि रेज जो होती हैं हमेशा वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होती हैं। तो ये आगे क्या जा रही हैं? ये रेज हैं, और ये क्या है? वेव फ्रंट है। ये जो आपको दिख रहे हैं ये वेव फ्रंट है, मैं इनका नाम दे देता हूँ, this is wave front number one, wave front number two and this is wave front number three. Okay, तरंगाग्र एक, तरंगाग्र दो, तरंगाग्र तीन। कैसे तरंगाग्र हैं ये? ये समतल तरंगाग्र हैं। प्लेन वेव फ्रंट मीन्स समतल तरंगाग्र की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। एनीवे, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो आपने देख लिया कि ये तरंगाग्र जो होते हैं, ये समतल जो तरंगाग्र होते हैं, हमारी आने वाली किरणों के क्या होते हैं? लंबवत दिशा में होते हैं, 90 डिग्री का कोण बनाते हैं। दूसरी बात करूंगा, आपको जब मैंने क्रिश्चियन हाइगन्स का प्रिंसिपल बताया था तो मैंने कहा था यहाँ पर कोई स्रोत होता है, और जब ये स्रोत एक्साइट होता है तो अपने डिस्टरबेंस को हर पॉसिबल डायरेक्शन में फेंकता है। ओके, ये वाइब्रेशंस जो होते हैं, ये ये डिस्टरबेंस जो होता है, ये जो विक्षोभ होता है, हर संभव दिशा में जाता है। यहाँ पर आपको टू डी स्क्रीन दिख रही, बट ये काम थ्री डी में होता है। तो यहाँ पर ये डिस्टरबेंस पहुँचता है, और ये जो आपको कण दिख रहे हैं ये समान कला में कंपित होते हुए कण हैं। ओके, और समान कला में कंपित होते हुए कण का जो पैकेट बनता है वो कहलाता है प्राथमिक वेव फ्रंट, यानी प्राइमरी वेव फ्रंट। प्राथमिक वेव फ्रंट को क्या बोलते हैं? तरंगाग्र। जी हाँ, ये प्राथमिक तरंगाग्र कहलाता है। और ये जो छोटे छोटे पार्टिकल हैं इनको हम क्या बोलते हैं? तरंगिकाएं। इन तरंगिकाओं का जो पहला पैकेट बन गया इसको हम बोलते हैं प्राइमरी वेव फ्रंट। अब सुनिए, दूसरी बात इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात समझने के लिए मुझे एक सर्किल पहले आप बना लेने दीजिए, जिससे कि आपकी मदद हो जाएगी। ओके, अगर मैं नहीं बनाता हूं तो दिक्कत बनेगी, तो मैं एक सर्किल बाहर बना लेता हूं जिससे कि आपकी थोड़ी सी मदद हो जाएगी। ओ, ये देखिए, ये सर्कल बना लिया है, बट ये ट्रांसपेरेंसी इसकी गायब हो गई है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं इसकी ट्रांसपेरेंसी वापस ला दूँ। यस, तो आप देख सकते हैं मैंने इसको ट्रांसपेरेंट कर दिया। अब देखिए यहाँ पर ये जो वेवलेट बैठा हुआ है, ये क्या था? प्राथमिक वेव फ्रंट। अभी जो वेवलेट बैठा हुआ है ये क्या है? फ्रेश सोर्स बन चुका है। अब ये जो फ्रेश सोर्स है ये खुद क्या करेगा? ये खुद अपने चारों तरफ एक फ्रंट जनरेट करेगा। ओके, यहाँ पर ये चारों तरफ क्या करेगा? अपने वाइब्रेशन को ट्रेवल करेगा और ये एक तरीके से ये अपने छोटे-छोटे वेव फ्रंट बनाएगा। ये देखिए ये फ्रेश सोर्स है, इसने अपना वेव फ्रंट बनाया। यस, ऐसे ही इसने अपना दूसरा वेव फ्रंट बनाया, ऐसे इसने अपना तीसरा वेव फ्रंट बनाया। ये देखिए कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो मैं क्या कह रहा था कि यहाँ पर जो आपके पास में ये फ्रेश सोर्स बने हुए हैं, एक सेकेंड, हाँ, जैसे ये देखिए ये वेवलेट्स हैं, ये क्या करेंगी? ये फ्रेश सोर्स ऑफ एनर्जी बन जाएँगी और ये जिस तरीके का स्फेरिकल वेव फ्रंट इसने बनाया था इस सोर्स ने, ऐसे ये अपने चारों तरफ स्फेरिकल्स वेव फ्रंट ये खुद के जनरेट करेंगे। ये देखिए, चलिए ठीक। अब ये देखिए ये जो पैकेट है, ये जो पार्टिकल हैं यहाँ वाले, ये सारे के सारे सेम फेज में वाइब्रेट हो रहे हैं ना, तो इन सेम फेज में यानी समान कला में कंपित होते हुए कणों को ज्वाइन कर दो। अब ये जो दूसरा पैकेट बन रहा है, एनवेलप कह लो, लिफाफा कह लो, आउटर जैकेट कह लो इसको, ये जो कहलाता है बाहर वाला, इसको बोलते हैं द्वितीयक तरंगाग्र। तो ये तो मैंने आपको बता दिया हाइगन का सिद्धांत। ये क्या था? हाइगन का सिद्धांत कि किस तरीके से तरंगाग्र बना करते हैं। इस तरीके से बाहर दूसरे तरंगाग्र बनेंगे, फिर बनेंगे, और ये सारे के सारे तरंगाग्र लाइट की स्पीड से गतिमान हुआ करते हैं। मतलब, मतलब क्या हुआ इसका कि देखिए जो डिस्टरबेंस जितने समय में यहां से यहां पहुंचा था उतने समय में ही ये डिस्टरबेंस यहां से यहां पहुंचेगा, उतने समय में ही ये डिस्टरबेंस यहां से यहां पहुंचेगा। मतलब तरंगाग्र एक तरंगाग्र से दूसरे तरंगाग्र को ट्रेवल करने में समान समय लगता है और समान दूरी होती है, याद रखिएगा। वायु निर्वात में ये मतलब बिल्कुल सबकी दूरियां क्या हैं, समान है, ठीक है ना। इस चीज को याद रखिएगा, इस चीज के कंसेप्ट का हम इस्तेमाल करेंगे। तो किससे गतिमान होते हैं ये? लाइट की स्पीड से गतिमान हुआ करता है। जो वेव फ्रंट होता है, जो तरंगाग्र होता है, वो क्या होता है? वह प्रकाश के वेग से, लाइट की स्पीड मतलब प्रकाश के वेग से गतिमान हुआ करता है। अब आइए चलते हैं जो हमारा मेन डेरिवेशन है, जो मैं आपको यहाँ सिखाने वाला हूँ।
जिसका नाम है प्रकाश का परावर्तन। तो परावर्तन हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे। परावर्तन हमें सिद्ध करना है, मतलब हमें क्या सिद्ध करना है, I equals to are. थोड़ी सी थ्योरी कॉम्प्लेक्स है, आराम से बिल्कुल दिमाग को रोक करके यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। चलिए आइए तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं एक सतह ले लेता हूँ जिसके ऊपर मुझे परावर्तन करवाना है, ठीक ना। हम यहाँ पर थोड़े से एनिमेशंस का इस्तेमाल करेंगे जिससे कि इस चैप्टर को बहुत ही आकर्षक खूबसूरत बनाया जा सके। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक सतह ले ली है, ये ले ली है मैंने भाई एक सतह। ओके, चलिए काफ़ी पतली है, इसको हम थोड़ा सा थिक कर देंगे, इसको हम थोड़ा सा मोटा कर देंगे। यस, अब ये देखिए ये सतह जो है काफ़ी ठीक ठाक दिख रही है। इसके इस तरफ मैंने रिफ्लेक्शंस के लिए यहाँ पे मैंने पॉलिश कर दिया है जिससे कि आपको ये क्लियरली समझ में आए। अब देखिए हमें क्या लेना है, एक नॉर्मल लेना है, तो एक परपेंडिकुलर मैं यहाँ पर बनाऊंगा। परपेंडिकुलर बनाने के लिए मैं लाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए अब मैं इसके ऊपर मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर बना दिया, ये देखिए ये बन गया है ये परपेंडिकुलर, ठीक है। I hope आपको ये दिखाई दे रहा होगा, यदि नहीं दिखाई दे रहा तो उसको मैं थोड़ा सा और थिक कर देता हूँ भाई, एक मिनट एक मिनट। ओके, तो ये मैंने इसको नॉर्मल को थिक कर दिया है, ठीक है। ये क्या है हमारा, ये है नॉर्मल एन। अब देखिए क्या है, अब हमें बनाना है इंसिडेंट रे। अब हम इंसिडेंट रे लेते हैं और इंसिडेंट रे बनाएंगे। ओके, तो ये देखिए आपके पास ये वाइट कलर की मैंने इंसिडेंट रे बनाई है और इसमें मैं एरो मार्क कर देता हूँ कि ये रे जो है नीचे की ओर आ रही है। सो ये जो एंगल बनेगा ये कितना होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाएगा आई। अब मैं बनाता हूँ रिफ्लेक्टेड रे। ओके, तो ये बना लिए हमने दूसरी रे, रिफ्लेक्टेड रे यानी कि परावर्तित किरण, और ये एंगल कितना है, ये है आर। अब समझिए ये एंगल आई है, ये एंगल are है। डेफिनेटली ये वाला जो एंगल होगा, ये नीचे वाला एंगल, ये कितना होगा, 90 माइनस आई। इसको मैं बाजू में बना देता हूँ जिससे आपको समझ में भी आता रहे। ये देखिए नॉर्मल था, ये एंगल आई था, तो ये वाला एंगल कितना होगा, 90 माइनस आई, और ये एंगल कितना है, आर है, तो ये एंगल कितना हो जाएगा, 90 माइनस are. इन सब चीज़ों की थोड़ी सी ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए अब आपको क्या बनाना है, अब आपको बनाना है वेव फ्रंट। तो वेव फ्रंट बनाने की जानकारी थोड़ी समझिए क्या है। अभी आपको पता था कि अगर सतह, अगर प्रकाश किरण यूं जाती है तो वेव फ्रंट इसके सतह के लंब, इसके लंबवत हुआ करता है ना। तो अब आपके पास प्रकाश किरण कैसी जा रही है, इस तरीके से, सॉरी ऐसे आ रही है, इस तरीके से। तो इसका वेव फ्रंट किस तरीके से आएगा, ये आएगा, समझिएगा प्लीज़। देखिए ये प्रकाश की किरण आ रही है तो इसका वेव फ्रंट क्या होगा, इसके लंबवत। क्यों होगा, एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन करता हूँ क्लियर पेज में। ये देखिए यहाँ पर जो प्रकाश की किरण है अगर ऐसे आती तो आपका वेव फ्रंट क्या होता, यूं होता ना।
अगर आपकी प्रकाश की किरण इंसिडेंट ऐसे हो रही है तो इस पर लंबवत क्या जाएगा, कुछ यूँ जाएगा। तो मैं क्या बनाता हूँ, मैं वेवफ्रंट बनाता हूँ और मैं सारे के सारे वेवफ्रंट जो है ऑरेंज कलर से बनाऊँगा, जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे, है ना, कि ये वेवफ्रंट है और आप मिक्सअप ना कर पाएँ। तो मैं एक बनाता हूँ इंसिडेंट वेवफ्रंट, पहली रेखा इंसिडेंट वेवफ्रंट में बनाता हूँ। देखिए, यस, ये है डायग्राम, ये मेरे पास रे आ रही है, इंसिडेंट रे है। अब मैं इसका इंसिडेंट वेवफ्रंट बनाऊंगा। इंसिडेंट वेवफ्रंट का मतलब है आपतित तरंगाग्र, ओके। तो ये बन चुका है हमारा रेड कलर का इंसिडेंट वेवफ्रंट, ठीक है। ये हमारा क्या बन चुका है, ये हमारा बन चुका है इंसिडेंट वेवफ्रंट जो है ये बन गया हमारे पास इंसिडेंट वेवफ्रंट, डन। यानी कि आपतित तरंगाग्र, इसको हम क्या बोलेंगे, आपतित तरंगाग्र। कैसे देखिए, ये आपतित किरण है आपके पास में, ये आपतित किरण है और ये इसके ऊपर का तरंगाग्र है। आप चाहो तो मैं इसको पीछे की तरफ, उम, परपेंडिकुलर कर भी सकता हूँ, हालांकि उसकी कोई लंबवत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये लीजिए मैंने कर दिया जिससे आपको समझ में आए कि ये तरंगाग्र है। तो ये देखिए, ये, ये है आपकी आपतित किरण और आपतित किरण कुछ इस तरीके से आ रही है और इसके लंबवत जो है ये आपका है आपतित तरंगाग्र, ठीक है ना। ये इसके लंबवत का तरंगाग्र बन चुका है। समझिएगा इसको, इस डेरिवेशन को, बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप का, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है ये, ठीक है, डन। चलिए अब देखिए, अब एक यहाँ पर ये डन बन गया आपका इंसिडेंट, इंसिडेंट रे, यानी कि आपतित किरण और आपतित तरंगाग्र। और यहाँ पर ये कौन सी किरण है, ये जो जा रही है ये परावर्तित किरण है, ठीक है ना। तो जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस पर ये समझिए कि ये वाला एंगल कितना होगा। मैं किस एंगल की बात कर रहा हूँ, ये वाला एंगल आपको कितना होगा, ये एंगल आई होगा। बट कैसे होगा इसको समझने के लिए मैं थोड़ा सा आपको मेहनत करने के लिए बोलूँगा। आइए देखते हैं, इसको ले चलता हूँ मैं यहाँ इस डायग्राम को। ये मैं यहाँ डायग्राम को ले आया हूँ, ठीक है, मेरे पास रेड पेन ले ली मैंने। अब देखिए आप ये समझो कि ये एंगल अगर आई है तो ये एंगल कितना होगा, ये एंगल होगा 90 माइनस आई। क्यों? क्योंकि ये टोटल कितना है, 90 है। और आपको पता है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का कंप्लीट एंगल कितना है, 90 है। ओके, तो 90 माइनस आई हो गया, इधर तक का कितना हो गया, प्लस 90 हो गया, क्योंकि ये आपतित किरण है और आपतित किरण के ऊपर जो वेवफ्रंट होता है, जो तरंगाग्र होता है, वो किरण के हमेशा क्या होता है, लंबवत हुआ करता है ना। तो ये, ये हो गया कितना, 90, तो 90 माइनस आई प्लस 90। अब ये क्योंकि स्ट्रेट लाइन है तो टोटल एंगल कितना होना चाहिए, 180। तो सवाल उठता है कि कितना जोड़ा जाए कि 180 हो जाए। तो आंसर है अगर आप आई जोड़ोगे और टोटल कर दो तो इससे ये कैंसिल हो गया, तो 90 प्लस 90 कितना हो गया, 180। तो जवाब मिल चुका है हमें कि ये जो एंगल होगा यहाँ पर, ये जो एंगल होगा वो कितना होगा, आई होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो एंगल होगा यहाँ पे कितना होगा, आई होगा। तो ये हो गया आपके पास में एक इंसिडेंट वेव फ्रंट और यहाँ पर एंगल कितना बन रहा है इसका, आई बन रहा है, ठीक है। चलिए ये तो हो गई बहुत इंपॉर्टेंट बात। अब दूसरी बात देखते हैं, दूसरा वेव फ्रंट बनाता हूं मैं, दूसरा वेव फ्रंट बनाऊंगा। देखिए किस तरीके से दूसरा वेव फ्रंट बनेगा। तो दूसरा वेव फ्रंट बनाने के लिए मुझे एक दूसरी लेनी पड़ेगी जो इसके पैरेलल है। तो मैं इसके पैरेलल एक दूसरी रे लेता हूँ। चलिए इसके पैरेलल में एक दूसरी रे बनाऊंगा, वो भी मैं वाइट कलर से बनाऊंगा क्योंकि रे है वो, ओके। और हमने रे वाइट कलर से अभी तक ली है, रे मतलब किरण वाइट कलर की है, और वेव फ्रंट किस कलर के हैं, ऑरेंज कलर के हैं। तो चलिए दूसरी रे मैं बनाता हूँ। चलिए तो इंसिडेंट वेव फ्रंट बन चुका है पूरा। अब देखते हैं रिफ्लेक्टेड रे के बारे में। डायग्राम आपको काफ़ी कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा, मैं समझ सकता हूँ, बट इसके बाद मैं एक और डायग्राम बनाऊंगा जो आपको मैं अलग-अलग करके थोड़ा सा दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। अब ये देखिए दूसरे प्लेस पर ये जो इंसिडेंट रे हो रही है ये आ रही है, ये देखिए इस पॉइंट पर आ गई, ओके। ये क्या है, ये इसका नॉर्मल है, और ये इस इंसिडेंट रे पर ये जो रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये आपका रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है। देखिए पहला वाला रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट मैं इसको मान लेता हूँ डब्लू वन और ये है डब्लू टू, ओके। तो ये रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है और ये है रिफ्लेक्टेड रे, ओके। आपको ये समझना है कि अगर ये एंगल आई है तो ये एंगल कितना होगा, आर। और बिल्कुल ठीक पिछले बार के तरीके से अगर ये एंगल आर है तो ये वाला एंगल भी कितना होगा, आर। काफ़ी सारा डायग्राम कॉम्प्लेक्स हो गया, आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होगा, मैं समझ सकता हूँ। तो चलिए ये डायग्राम मैंने आपके लिए बिल्कुल फ्रेश बनाया है, चलिए आइए अब इसमें समझते हैं। देखिए सबसे पहले ये इंसिडेंट रे आती है, इंसिडेंट रे कितना एंगल बनाती है, आई एंगल बनाती है, और यहाँ पर reflection एंगल कितना बनता है, आर. ओके, वेव फ्रंट का एंगल आपने देख लिया था। ये देखिए ये है इंसिडेंट वेव फ्रंट, क्योंकि ये इंसिडेंट रे पर 90 डिग्री है। ये देखिए ये जो एंगल बन रहा है 90 डिग्री है, इसलिए ये एंगल कितना होगा, आई। मैंने आपको सिखा दिया था ये एंगल कितना होगा, आई, देख लीजिएगा आप। अब देखिए ये इंसिडेंट वेव फ्रंट रे यहाँ से निकल गई है, ओके। और ये पहला नॉर्मल है, इस नॉर्मल का आप नाम एन वन दे सकते हैं, ओके। इस पॉइंट को आप नाम क्या दे सकते हैं, ए दे सकते हैं। ये जो बेस में जो पॉइंट बना है इसका नाम आप दे सकते हैं ए। अब देखिए दूसरी रे जो ठीक पहली रे के पैरेलल आ रही है, ये देखिए ये रे जो है दूसरे पॉइंट पर यहाँ कर, इसका पॉइंट का नाम आप दे दीजिए कितना, इसका बी नाम आप दे सकते हैं, ओके। <clears throat> इसका नाम आप बी डैश दे दें, ओके। इसका नाम आपने क्या दे दिया है, बी डैश आपने दे दिया है। अब समझिए इसको, तो ये दूसरी रे यहाँ से आई है। अब ये दूसरी रे देखिएगा, ये कैसा, ये क्या था, वेव फ्रंट था। ये क्या गया था, वेव फ्रंट। कहाँ गया वेव फ्रंट, ये गया हुआ देखिए रेड कलर का वेव फ्रंट। तो जब ये दूसरी रे आ रही है तो वेव फ्रंट के साथ ये वाला एंगल कितने डिग्री बनेगा, 90 डिग्री बनेगा, ठीक है ना। अब ये दूसरी रे जो है ये इस तरीके से देखिए आ करके यूं इस तरीके से निकल चुकी है।
और देखो अब हम बनाते हैं इस वाली रे का, रिफ्लेक्टेड रे है ना ये। देखिए पहले हमने किसका वेव फ्रंट बनाया, पहली वाली रिफ्लेक्टेड सॉरी इंसिडेंट रे का वेव फ्रंट बनाया हमने पहले, ये था। और फिर अब हम बना रहे हैं रिफ्लेक्टेड रे का वेव फ्रंट। तो ये रे हमारी निकल रही है रिफ्लेक्टेड रे, और इसका वेव फ्रंट ये देखिए रेड वाला बनेगा। तो पहला वाला वेव फ्रंट का नाम आप दे दो डब्ल्यू वन, और दूसरे वाले वेव फ्रंट का नाम, तरंगाग्र का नाम आप दे दो डब्ल्यू टू। और ये देखो यहाँ पर ये रिफ्लेक्टेड रे से टकरा भी रही है, तो ये एंगल भी कितने डिग्री होगा, 90 डिग्री। अब ये एंगल कितना होगा, ये भी इंसिडेंस एंगल होगा आई, और ये एंगल कितना होगा आर, ठीक है ना, ये एंगल कितना होगा आर। अब ध्यान से समझो भाई, देखो फिर से मैं मेथड बताता हूँ, वही जो वाली मेथड। देखो ये कितना बन गया अपने पास में, ये बन गया है आर, तो ये कितना होगा 90 माइनस आर, ठीक है ना। और आपको पता है कि ये जो वेव फ्रंट जा रहा था, ये वेव फ्रंट जो होता है ये ऑल टोटल एंगल कितना बनाता है, 90 बनाता है। यहाँ से किस पे, रिफ्लेक्टेड रे पे जो ये वेव फ्रंट है, जो आपका तरंगाग्र है, कितना एंगल बनाएगा, 90 डिग्री। फिर से समझो, ये आपकी रिफ्लेक्टेड रे है, ये आपका रेड कलर का तरंगाग्र जा रहा है, ये एंगल कितना है, 90 डिग्री है। ये एंगल कितना है, 90 माइनस आर है, तो 180 बनाने के लिए इसको कितना होना पड़ेगा, आर। तो ये वाला जो एंगल हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा। ये नाम है ए, ये नाम है बी डैश, ओके। यहाँ पर जो है टकरा रही है रिफ्लेक्टेड रे इस वेव फ्रंट के साथ, इसका नाम दे दीजिए ए। और यहाँ पर जो है ये इंसिडेंट रे, सेकंड वाली इंसिडेंट रे जो है इसके साथ टकरा रही है, इसका नाम दे दीजिए बी डैश, ओके। अब आप वेव फ्रंट की प्रोसेस में मैंने आपको बताया था कि सभी वेव फ्रंट दो, दो कंसेक्यूटिव वेव फ्रंट के बीच में ट्रेवल करने में जो लाइट होती है सेम स्पीड से ट्रेवल करती है, सेम टाइम में ट्रेवल करती है। तो ध्यान से देखो कि यहाँ पर क्या हो रहा है। देखो आप ये इसको आपको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा, यही मेन चीज़ है, क्योंकि किताबों में भी ये चीज़ आपको समझ में नहीं आएगी। जो चीज़ें मैं आगे बोलने जा रहा हूँ ना, ये किताबों में ये चीज़ आपको समझ में नहीं आती है। देखिए आप क्या हो रहा है, चलिए तो वो बात मैं आपके सामने बोल रहा हूँ। देखिए क्या लिख लीजिए आप इस चीज़ को याद करने के लिए कि time travel to wave, time travel for a ray from A to A dash. देखिए यहाँ से वेव फ्रंट है ना, और ये एक वेव फ्रंट जा रहा है। अब इस वेव फ्रंट से होकर के दूसरे वेव के, वेव फ्रंट के एनकाउंटर तक कहाँ पर हुआ, ए डैश पर। तो जितना टाइम यहाँ से यहाँ लगा है, ओके, और लाइट किस स्पीड से चल रही है, सी से, सारी की सारी लाइट किस स्पीड से चल रही है, स्पीड ऑफ लाइट सी से। तो जितना टाइम ट्रेवल, ये देखिए दो एनकाउंटर हुए हैं वेव फ्रंट के, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो time travel to travel a wave from A to A dash, okay. अब यहाँ देखिए, यहाँ पर पहला एनकाउंटर इसका कहाँ हुआ, बी पर हुआ है, और बी से लेकर के बी डैश। दूसरा एनकाउंटर कहाँ पे हो रहा है, बी डैश पे। Is equal to time taken to travel the wave from B to B dash. मतलब जितना वेव नहीं बोलूंगा मैं इसको, रे बोलूंगा, ए से लेके ए डैश तक जाने में जितना समय लगा है, ए से लेके ए डैश तक जाने में रे को जितना समय लगा है, उतना ही समय जो है बी से लेके बी डैश तक पहुँचने में नीचे की तरफ लगा। मतलब देखिए इंसिडेंट रे जितने समय में ए से लेके ए डैश तक पहुंचेगी उतने में ही रिफ्लेक्टेड रे बी से लेके बी डैश पे पहुंचेगी। मतलब ए से लेके ए डैश तक का टाइम और बी से लेके बी डैश तक का टाइम क्या होगा, दोनों का इक्वल होगा। अब देखो समझो भाई, आपके पास दो एंगल हैं, ये आई है और ये आपके पास में आर है। मैं थोड़ी सी जगह यहाँ बना लेता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे सॉल्व करना है इस क्वेश्चन को। ओके यस, चलिए तो अब आपके पास में दो ट्रायंगल दिख रहे हैं बड़े प्यारे प्यारे से। एक ट्रायंगल आपको दिख रहा है A A dash and B, okay triangle A A dash and B, और दूसरा ट्रायंगल आपके पास में दिख रहा है क्या, एक तो A A dash and B और दूसरा triangle A B dash and B. दूसरा ट्रायंगल आपके पास में है A B dash and B. तो पहला ट्रायंगल आपका A A dash and B जो है क्या निकालने का सपोर्ट करेगा, साइन आर निकालने का सपोर्ट करेगा। और दूसरा ट्रायंगल जो आपका A B and B dash वो किसका सपोर्ट करेगा आपके पास में, वो साइन आई निकालने का सपोर्ट करेगा। तो इस ट्रायंगल का यूज करके मैं साइन आई निकालता हूँ। देखिए तो साइन आई, ये एंगल आई है, तो आई के सामने देखिए, आई के सामने perpendicular upon base, I is equal to होता है कितना, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो इसका परपेंडिकुलर कितना बनेगा, देखिए बी बी डैश, सॉरी मैं परपेंडिकुलर अपॉन बेस बोल गया, होता है लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो B B dash upon hypotenuse कितना बनेगा, A dash B dash, yes sorry A dash, A dash B dash नहीं, ए बी डैश बन गया है ना, क्योंकि ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट क्या है, बी डैश है, ठीक है ना, यस ये बन गया। एंड then अब देखिए, अब दूसरा ले लीजिए साइन आर, दूसरे वाले ट्रायंगल में ले लो कितना sine R, A B dash B में, A B dash and B, sorry sorry इसमें नहीं आएगा, मैंने उल्टा मतलब ट्रायंगल उल्टे हो गए। दूसरा वाला जो साइन आर आएगा वो इसमें आएगा, किसमें आएगा, A A dash and B dash में, A A dash and B dash में, है ना। तो A A dash, sorry sine R चाहिए ना, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो साइन आर किसमें आएगा, देखिए हमारा जो ट्रायंगल यहाँ से उठ रहा साइन आर इसमें बैठा हुआ है ना, तो साइन आर हमारा आएगा A dash, A A dash और बी डैश में, बिल्कुल सही, ए ए डैश और बी डैश में, यहाँ पे बी डैश कर लो, चलो अब सही है। तो साइन आर इक्वल टू कितना होगा, लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो साइन आर के लिए जो लंब आपका बन रहा है वो क्या बन रहा है, ए ए डैश बन रहा है, बिल्कुल ए ए डैश। और बेस कितना बन रहा है आपके पास में, ए डैश बी डैश। लो भाई पहुँच गए हम एक्चुअली एंड तक। तो आपने देखा, देखो दोनों को डिवाइड कर दो, sine I upon sine R, दोनों को आप डिवाइड कर दो। तो sine I upon sine R को डिवाइड करोगे तो क्या क्या आ रहा है, देखो B B dash upon A B dash, divide करोगे तो ये पलट जाएगा, तो ये बन जाएगा A B dash upon A A dash. समझो ए यहाँ पे क्या आया था, ए बी डैश ऊपर चला गया था, हाँ, तो ए बी डैश से ए बी डैश क्या हो गया, कैंसिल।
ओके, आपके पास क्या आ चुका है, आपके पास आ चुका है sine I upon sine R equal to B B dash upon A A dash. बहुत अच्छे समझना। देखो मैंने बताया था बी से लेके बी डैश तक जाने का टाइम जो है वो ए से लेके ए डैश तक के जाने के टाइम के इक्वल है। ओके, तो स्पीड कितनी है, स्पीड है अपने पास में speed of light C. Okay, अपन को क्या निकालनी है, बी से लेके बी डैश तक की डिस्टेंस, बी से लेके बी डैश तक की डिस्टेंस। तो बी से लेके बी डैश तक की डिस्टेंस कितनी होगी, डिस्टेंस इक्वल टू होता है speed into time, because speed equal to होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम। तो डिस्टेंस देखिए, इस डिस्टेंस इक्वल टू होता है स्पीड इंटू टाइम, तो स्पीड यहाँ पे क्या कितना है, सी है, और टाइम कितना है, टी है। नीचे भी ए से लेकर के ए डैश तक की जो डिस्टेंस है वो आपको निकालनी है, ए से लेके ए डैश तक की डिस्टेंस। तो स्पीड कितनी है, सी है, और टाइम सेम है, टी से टी कैंसिल हो गया, सी से सी कैंसिल हो गया, कितना आ गया, वन आ गया। मतलब sine I upon sine R equals to one. Okay, sine I, sine of I upon sine of R equals to one. So क्या हो जाएगा अपने पास, sine of I equals to sine of R, so that is equals to angle I equal to angle R. It means I equal to angle R, incidence angle is equal to angle of reflection, मतलब I is equals to angle R. तो ये बहुत ही, मैं, मैं समझ रहा हूँ कि देखिए डेरिवेशन जो आप करोगे कई बार आपका दिमाग ख़राब होगा, ऐसा लगेगा हे भगवान ये क्या है, बट आप इसको बार बार करिए, तीन चार बार करेंगे तब आपको ये अप्रोच बनेगी, होता क्या है। और मेन इसमें मैं आपको अप्रोच एक बता देता हूँ, एक और चीज़ बता देता हूँ। जैसे एंगल आई निकालना था ना, तो एंगल आई कैसा निकाला गया था, देखिए ये नॉर्मल था, ये सबसे पहले नॉर्मल बना लिया, ये एंगल अपने पास में, सॉरी ये एंगल आई था, ये एंगल कितना था, आर था। ओके, देन क्या हो गया था, ये देखिए इसके यहाँ से वेव फ्रंट आ गया था, एंगल आई से ये, ये वेव फ्रंट आ गया था। ओके, अब समझो कैसे मैंने करा था, मैंने क्या कहा था, ये टोटल का टोटल कितना होता है, नाइन्टी होता है, टोटल का टोटल कितना हुआ करता है ये नाइन्टी। अगर ये वाला एंगल इधर का आई है तो इधर वाला एंगल ऑटोमेटिकली कितना होगा, नाइन्टी माइनस आई होगा, तो ये हो गया नाइन्टी माइनस आई, ये हो गया नाइन्टी, तो इस वाले को कितना होना पड़ेगा, आई। क्यों होना पड़ेगा, अरे तभी तो वन एट्टी होगा ना टोटल एंगल ये वाला, देख लो ना, नाइन्टी माइनस आई प्लस का नाइन्टी और प्लस का आई, तभी तो नाइन्टी नाइन्टी कितने हो गए वन एट्टी, और आई से आई क्या हो गए कैंसिल, आंसर तभी कितना होगा वन एट्टी होगा। एक तो तक समझने का तरीका ये है, दूसरा मैं आपको एक और समझने का तरीका बताता हूँ, देखो कैसे। ये एंगल आपके पास में कितना है, आई है। ओके, ये एंगल आपके पास में आई है, ठीक है ना। अभी ये एंगल आपके पास में आई बना हुआ है, तो ये समझो कि यहाँ पर अभी ये कितना है, नाइन्टी है, ये अपने पास में नाइन्टी है। अब अगर मैं पूरे सिस्टम को उठा करके रोटेट कर देता हूँ, अगर मैं पूरे सिस्टम को उठा करके यदि मैं रोटेट कर दूँ, है ना, पूरे सिस्टम को उठा के रोटेट कर दूँ और कुछ इस तरीके से रोटेट कर दूँ कि मतलब ऐसे समझो तुम, हम्म, देखो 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 कैसे समझाया जाए आपको।
हम्म, जैसे मान लो ये तुम्हारे पास एल शेप है, ओके, ये तुम्हारे पास अभी कितना है, 90 है, ठीक है ना, ये तुम्हारे पास अभी 90 डिग्री है, तो ये अभी तुम्हारा नॉर्मल है। अब अगर मैं अब अगर मैं इसको, इस एंगल को अल्फा से रोटेट कर दूंगा तो तुम्हारा नॉर्मल भी कितने से, परपेंडिकुलर भी कितने से रोटेट हो जाएगा, अल्फा से ही तो रोटेट हो जाएगा ना। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरे पास कह रहा है कि कितने से रोटेट कर दूंगा, तो अगर मैं इसके ऊपर ये परपेंडिकुलर ले लेता हूँ कहीं पर, तो ये एंगल अगर आई है, ओके, तो यहाँ मुझे कितने से रोटेट करना पड़ेगा, इसको आई से ही तो रोटेट करना पड़ेगा, यस। तो आप थोड़ी सी देखो, कुल मिला के आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, अगर आप कैलकुलेशन नहीं कर रहे हो तो आपको दिक्कत बनेगी, इसलिए इस क्वेश्चन को एक बार लगाओ, इस कंसेप्ट को एक बार लगाओ, डेरिवेशन को एक बार लगाओ, फिर नहीं बनता है तो आप मुझे बताओ। काफ़ी सारी मैंने इसमें मेहनत करी है, I hope अब तक आपको बन जाना चाहिए, प्लीज़ आप कोशिश करिए। ये इसका मेन डेरिवेशन है, समझ लेना इसको, मेन डेरिवेशन को। मेन एक ही जगह दिक्कत आती है आपको, ट्रिग्नोमेट्री में तो बहुत आसान हो जाता है करने के लिए, बाद में ट्रिग्नोमेट्री तो आप बड़े आराम से लगा लोगे। जो मेन दिक्कत आती है मैं आपको बता देता हूँ, वही है, मैं बार बार उसी चीज़ पे फोकस कर रहा हूँ कि अगर आपके पास ये इंसिडेंस एंगल आई है, ओके, तो वेव फ्रंट जब बनता है तो ये वेव फ्रंट जो हुआ करता है, वेव फ्रंट यानी तरंगाग्र, ये कितने डिग्री पे होता है, 90 डिग्री पे होता है। तो अगर ये 90 है, ओके, ये आपके पास आई है, तो इसकी वजह से ये परपेंडिकुलर पे होता था तो ये कितना होता था, 90 माइनस आई। अब ऑल टोटल आपको 180 करवाना है, इसलिए ये कितना देना पड़ेगा आपको, आई। देख लो कैसे, 90 माइनस आई प्लस का 90 और प्लस का आई, देख लो टोटल कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा। इसलिए ये एंगल आपको कितना देना पड़ना होगा, आई देना पड़ेगा। बिल्कुल इसी तरीके से आपको आर के लिए भी यही वर्किंग करती है। तो ये डेरिवेशन आज के लिए कंप्लीट हुआ, मैंने आपको पहला डेरिवेशन करके बता दिया है। अब इसके बाद जो आपको दूसरा डेरिवेशन करना है वो, वो जो डेरिवेशन है आपको मैं कल अपवर्तन के लिए करवाऊंगा। फिलहाल आप इसको करिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि ये डेरिवेशन आपसे बना या नहीं बना। आपका बहुमूल्य कीमती समय देने।